हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूँ आप सभी ठीक होंगे, अच्छे होंगे। मेरा नाम है सुधीर, ठीक है। चलिए, पहला जो चैप्टर है nso का, उसका नाम है nutrition in plant and animal. तो Nutrition कैसे प्लांट और एनिमल में होता है, इन सब के बारे में हमें पढ़ना है। तो पहला है आपका read the given paragraph where few words have been italic, मतलब कि कुछ वर्ड यहाँ पे टेढ़े मेढ़े लिखे हुए हैं, ठीक है। तो आपको ये बताना है यहाँ पे, the gall bladder secretes bile juice which is stored in liver, ठीक है। तो गाल ब्लैडर में क्या होता है, बाइल जूस जो होता है वो स्टोर होता है जो लीवर से निकलता है, ठीक है। Bile breaks down fats into tiny droplets, तो बाइल क्या करता है कि जो फैट्स होते हैं उनको टिनी ड्रॉपलेट्स में क्या करता है, चेंज करता है, ठीक। उसके बाद है that can be digested and absorb more easily, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाए, डाइजेस्ट करते हैं, एब्जॉर्ब करते हैं, बहुत ही आराम से ईजिली ये हो जाता है। The digestive juices then act on these tiny droplets to form simpler compound known as amino acid and glycerol, ठीक है। तो यहाँ पे इनकरेक्ट क्या है, तो यहाँ पे इनकरेक्ट है जो वो उसका आंसर है option number C, fats should be replaced by starch. तो यहाँ पे जो फैट्स लिखा है इसको हम क्या लिखेंगे, स्टार्च, ठीक है ना। तो बाइल जो होता है वो स्टार्च को क्या करता है, टिनी ड्रॉपलेट्स में क्या कर देता है, तोड़ देता है, ठीक है। चलिए यहाँ पे आते हैं question number 2। Priyanka took a de-starch potted plant and set up an experiment as shown in the figure. She left the plant in the sunlight for few hours and tested the leaves X and Y for starch. Leaf X did not starch test while leaf Y is presence of starch. देखिए हुआ क्या है इसमें कि यहाँ पे देखिए, अ, इस फिगर में जो फिगर एक्स वाली लीफ है इसमें क्या किया गया है, इसको एक ग्लास फा-, ग्लास का फ्लास्क है उसमें रखा गया है और इसमें क्या है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। क्या है यहाँ पे, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक। अब पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है और यहाँ पे क्या है आपका वाई है। तो क्वेश्चन ये पूछा है कि किसमें आपका ये पता चलेगा कि जो स्टार्च का टेस्ट है वो हम किस लीफ से कर सकते हैं, ठीक है, ठीक है ना। तो हम वाई से कर सकते हैं, ठीक है। वाई क्वेश्चन में ये भी कह रहा है कि ये, अ, ये क्या कर रहा है, स्टार्च का प्रेजेंस शो कर रहा है। क्यों कर रहा है, पहले ध्यान से देखिए। अब देखिए जो पोटेशियम हाइड्रोक्साइड है, प्लांट आपको पता है प्लांट क्या करता है कि कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है, ठीक। और कार्बन डाइऑक्साइड को रिलीज करता है, लेकिन इस फ्लास्क की वजह से इसको कौन एब्जॉर्ब कर ले रहा है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड क्या करता है, सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर लेगा, ठीक। तो जब एब्जॉर्ब कर लेगा तो यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस होगा वो होगा नहीं, और फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होगा नहीं तो स्टार्च आपको पता चलेगा नहीं, ठीक। तो सिर्फ कहाँ पे पता चलेगा, वाई पे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, Option number B, carbon dioxide necessary for photosynthesis. और कार्बन डाइऑक्साइड फोटोसिंथेसिस के लिए होना चाहिए, लेकिन ग्लास फ्लास्क में क्या रखा था, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, जो क्या करता था, सी ओ टू को एब्जॉर्ब कर लेता था, ठीक है, थर्ड नंबर। अब यहाँ पे आते हैं पार्शियल पैरासिटिक प्लांट इसमें से कौन सा है, तो वो है आपका मिस्टलेटोड, तो क्या हो जाएगा third number. Total parasitic plant इसमें से कौन सा है, तो यह है रिफ्लेशिया, तो यहाँ पे लिख देंगे टू नंबर। इंसेक्टिवोरस यहाँ पे प्लांट इसमें से कौन सा है, तो यह आपका Nepenthes, first number. Symbiosis plant इसमें कौन सा है, तो वह है फोर नंबर, राइजोबियम, ठीक है, फोर नंबर। और यहाँ पे सेप्रोट्रॉप्स क्या है, फाइव नंबर, तो ये हो जाएगा पोटेसोमोनास, ठीक है ना। तो यहाँ पे क्या बन रहा है, ऑप्शन नंबर बी, क्या बन रहा है, option number B. Four number, study the given Venn diagram and identify X, ठीक है ना। ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition और हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition जो जिसमें दोनों होता है, तो ये कौन सा प्लांट है, ये आपका है डायोनेसिया, ठीक है, डायोनिया, ठीक है। तो डायोनिया जो प्लांट है ये आपका क्या है, ये आपका ऑटोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition और साथ ही साथ हेटेरोट्रॉपिक मोड ऑफ Nutrition दोनों शो करता है, ठीक है ना, समझ में आ गया। देखिए अब ऑटोट्रॉपिक कैसे है, क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस के जरिए क्या करता है, अपने खाने को बना लेता है, लेकिन जब इसको, अ, Nutrition जैसे कि नाइट्रोजन की ज़रूरत होती है तो ये किसको भी खा लेता है, ये, अ, उसको भी खा लेता है, कीड़ों को भी, इंसेक्ट को भी खा लेता है, इंसेक्टिवोरस प्लांट में भी ये आता है, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, फाइव क्या है, read the given statement and select the correct option. यहाँ पे आपको करेक्ट ऑप्शन बताना है। स्टेटमेंट वन क्या है, ruminants are able to digest cellulose. तो रूमिनेंट, अ, एबल है किसको डाइजेस्ट, सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने में। और स्टेटमेंट टू क्या है, ruminants contain bacteria and other microbes in their stomach which assist in digestion of cellulose, ठीक है। तो क्या है, इसमें दोनों स्टेटमेंट सही हैं और दूसरा स्टेटमेंट जो है पहले का क्या है, एक्सप्लेनेशन भी है। कैसे, रूमिनेंट जो है वो सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने में हेल्प करता है, बिल्कुल ठीक है, एबल है उसको। रूमिनेंट कंटेन्स बैक्टीरिया, तो रूमिनेंट्स में क्या होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, ठीक है ना, माइक्रोब्स होते हैं जो स्टमक को क्या करते हैं, स्टमक में होते हैं, जो सेल्यूलोज को डाइजेस्ट करने में हेल्प करते हैं। तो इसका आंसर हो जाएगा option number A, both statement one and two are true and second is correct explanation of the statement one. Question number six, the given list shown shows five step needed, do a starch test bust in a random order, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेक्ट ऑर्डर होगा, इसका आंसर होगा आपका option number D, second, first, fifth. तो सबसे पहले क्या करेंगे, अगर आपको मान लीजिए टेस्ट करना है स्टार्च का, तो सबसे पहले आप करेंगे सेकंड नंबर, ठीक। Leaf potted plant, potted plant की एक लीफ तोड़ेंगे आप, ठीक है ना, जो सन में, अ, आपकी लगी हुई है, ठीक है ना, उसको मतलब कि एक ऐसा पॉटेड प्लांट आपको चाहिए जो सन आवर में है कुछ घंटों के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद आपका First number, pluck the leaf from the plant. तो आप क्या करेंगे, लीफ को तोड़ लेंगे, ठीक है। उसके बाद आप क्या करेंगे, फोर नंबर, फोर नंबर उसको बॉइलिंग वाटर में रखेंगे पाँच मिनट के लिए, ठीक है। फिर उसके बाद आप बॉयल करेंगे अल्कोहल में, किसको, लीफ को। फिर उसके बाद क्या करेंगे, वॉश द लीफ, पत्ती को साफ करेंगे और उस पर कुछ ड्रॉप आप क्या करेंगे, आयोडीन सोल्यूशन के डालेंगे, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर डी, ये स्टार्च करने का सबसे सही तरीका है, ठीक है ना, स्टेप पूछा था। Seven number, the given figure shows the movement of the food through the oesophagus. This movement is aided by the muscles of the oesophagus in the wave like action is called. तो वेव लाइक एक्शन मतलब इस तरीके से फूड जाता है ऐसे ऐसे, तो इसे हम क्या बोलते हैं, ठीक है ना, ये क्वेश्चन यहाँ पे पूछा गया है, तो इसे हम बोलते हैं ऑप्शन नंबर बी, पेरिस्ट्रियासिस। क्या बोलते हैं, पेरिस्टलासिस, ठीक है ना। इसका मतलब क्या होता है कि जो भी चीज़ हम खाते पीते हैं, ठीक है ना, वो हमारे यहाँ से इस तरीके से जाएगी, ठीक है, और साथ ही साथ जब तक ये खाना हमारे बॉडी से बाहर निकल नहीं जाता है तब तक कि इस प्रोसेस को हम यही कहते हैं क्या, पेरिस्टालिसिस, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आते हैं क्वेश्चन नंबर एट पे। Refer to the given figure of human digestive system, what X and what is the function of its, ठीक है। देखिए यहाँ पे एक्स एक फिगर दे रखा है, ठीक है, तो ये क्या कौन सी है, ये हमारी है स्मॉल इंटेस्टाइन। क्या है हमारी, स्मॉल इंटेस्टाइन। स्मॉल इंटेस्टाइन सबसे बड़ी होती है, लार्ज इंटेस्टाइन से बड़ी होती है। तो इसका जो आंसर बनेगा ये क्या है, ये इसका आंसर है option number A, small intestine absorb nutrients from the digested food. तो जितने भी न्यूट्रिएंट्स है उसको कौन एब्जॉर्ब करता है, स्मॉल इंटेस्टाइन एब्जॉर्ब करता है। क्वेश्चन नंबर नाइन, यहाँ पे देखिए the given figure show the different types of teeth. यहाँ पे अलग अलग तरीके के टीथ यहाँ पे दिखाई दे गए हैं। अब क्वेश्चन ये पूछ रहा है कि जो एलिफेंट के टस्क होते हैं, एलिफेंट के जो दोनों दांत बाहर निकले होते हैं जिन्हें हम टस्क कहते हैं, तो वो कौन से दांत होते हैं, ठीक है। तो वो आपके होते हैं एक्स वाले दांत, ठीक। एक्स वाले दांत कौन से होते हैं, इंसीजर। कौन से होते हैं, इंसीजर्स, ठीक है। तो इंसीजर को हम कहते हैं, ठीक है ना, ये बाहर वाले दांत होते हैं, ठीक है। Question number ten, read the given statement. यहाँ पे आपको स्टेटमेंट बताना है। पहला है butterfly suck the nectar by using their coiled mouth part is called, ठीक है। तो बटरफ्लाई के जो नेक्टर वो यूज़ करती हैं, कॉइल्ड उनका माउथ, माउथ होता है, उस पार्ट को हम क्या बोलते हैं, तो उस पार्ट को हम बोलते हैं प्रोबोसिस। क्या बोलते हैं, P R O B O S C I S, ठीक। तो इसका आंसर हो जाएगा। सेकंड नंबर क्या लिखा है, amoeba engulf tiny particles in tiny particles of food by surrounding with. तो उसे हम क्या देखिए, अमीबा खाना कैसे खाता है, उसके सराउंडिंग में आसपास क्या रहता है, तो इसे बोलते हैं pseudopodia, P S U D O P O D I A, ठीक है। Third number, rabbits and squirrel eat their food. तो रैबिट और स्क्वायरल जो अपना फूड खाते हैं वो ग्नाव करके खाते हैं, यानी कि कुतर कुतर के खाते हैं, ठीक है। तो ग्नाइंग हो जाएगा यहाँ पे। Four number is the process by which some aquatic animals feed on small particles of food suspended in water.
तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम कहते हैं जैसे कि मान लीजिए कि स्मॉल पार्टिकल्स आ गए हैं एक्वेटिक, तो उसको कहते हैं क्या है, उसको कहते हैं हम फिल्टर फीडिंग। क्या कहते हैं, फिल्टर फीडिंग, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, option number C, gnawing and filter feeding. यहाँ पे मतलब थर्ड वाला सही है, थर्ड और फोर्थ यहाँ पे सही बनेगा ऑप्शन नंबर सी से, पहला और दूसरे का आंसर यहाँ पे सही नहीं दिया हुआ है, ठीक है, बस यही आपको यहाँ पे बताना था। क्वेश्चन नंबर 11, यहाँ पे देखिए कौन सा स्टेटमेंट इनकरेक्ट है ये आपको बताना है। Parasitic plant develop spiral roots like structure called haustoria, ठीक है, तो ये तो सही है, पैरासिटिक प्लांट के जो स्पेशल रूट्स होते हैं उन्हें हाउस्टोरिया बोलते हैं। अगला है यहाँ पे second number, egestion the process of utilising the absorb nutrients to produce energy for various body function, ठीक है, तो इजेशन नहीं कहते हैं, ठीक है, एब्जॉर्ब जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं एजिशन नहीं बोलते, उसे क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन बोलते हैं। क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन, क्या बोलते हैं, एसिमिलेशन बोलते हैं, ठीक है। फिर है saprotrophs get their nutrition from dead and decaying organic matter, ठीक है, तो सेप्रोट्रॉफ जो होते हैं वो अपना Nutrition डिकेइंग ऑर्गेनिक मैटर से लेते हैं, बिल्कुल ठीक है। तो यहाँ पे स्टेटमेंट गलत क्या है, ऑप्शन नंबर 2। अगला क्वेश्चन है question number 2, in an experiment demonstrating the evolution of oxygen in hydrilla, sodium bicarbonate added to the water in the experiment setup, what would happen in all the condition are favourable. ठीक है, तो देखिए क्वेश्चन कहा क्या कह क्या रहा है कि आप हाइड्रिला के लिए इवोल्यूशन हाइड्रो ऑक्सीजन वहाँ से कैसे निकलता है, इसके लिए आप करेंगे एक्सपेरिमेंट डिमॉन्स्ट्रेशन। तो सोडियम बाइकार्बोनेट क्या किया जाता है, पानी में डाल दिया जाता है इस सेटअप में, उसके बाद क्या कौन सी कंडीशन यहाँ पे बनेगी ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो इसका आंसर बनेगा option number C, amount of oxygen evolve increase as the availability of the carbon dioxide increases. ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन है, देखिए, अच्छा चलिए इसको थोड़ा सा समझा भी देता हूँ। जैसे देखिए क्या है कि वाटर कंटेनिंग जो सोडियम बाइकार्बोनेट है, सोडियम बाइकार्बोनेट का फॉर्मूला क्या होता है N A H C O three, ये भी ध्यान रखिएगा। अब देखिए क्या होगा कि यहाँ से जो सी ओ टू होगा वो ज़्यादा रिलीज होगा, ठीक। तो जब अवेलेबिलिटी जो है सी ओ टू की वो जब ज़्यादा बढ़ जाएगी, ठीक है ना, तो इसकी वजह से क्या होगा कि फोटोसिंथेसिस का जो प्रोसेस है वो भी आपका क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। और जब फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस बढ़ जाएगा तो ऑक्सीजन भी क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा, ठीक है। सॉरी यहाँ पे सी ऑप्शन था ना, ऑक्सीजन भी बढ़ जाएगा और कार्बन डाइऑक्साइड भी आपका बढ़ जाएगा, ठीक है। चलिए question number 13, crops require nitrogen to synthesize their proteins. The bacterium Rhizopus helps some of the crops get nitrogen.
Which of the following statement incorrect about rhizobium. तो राइजोबियम के बारे में कौन सा यहाँ पे गलत है? तो यहाँ पे गलत है इसका option number B, it can make its own food, ये अपना खाना खुद बना सकता है, ये बात यहाँ पे गलत लिख रखी है। तो सही क्या क्या है? It converts atmospheric nitrogen into a soluble form that the plants can absorb soil, ठीक है ना। तो एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन के सॉल्युबल में चेंज करते हैं, ठीक है, और जो सॉइल से एब्जॉर्ब करते हैं। फिर है it lives in root nodules of leguminous plant like gram, pea, moong, E T C, ठीक है। तो ये रूट्स में रहते हैं लेगुमिनस प्लांट के, बिल्कुल ठीक है। फिर है rhizobium, legume association is a way of replenish essential nutrition in the soil, तो ये भी बात यहाँ पे सही दे रखी है, ठीक है। अगला है क्वेश्चन नंबर फोर्टीन। फोर्टीन क्या है? देखिए यहाँ पे स्टार्च जो है, तो स्टार्च का जो डाइजेशन प्लेस होता है वो हमारा क्या होता है? माउथ होता है। क्या होता है? माउथ होता है, ठीक है। और यहाँ से जो डाइजेस्टिव एंजाइम निकलता है उसे क्या बोलते हैं? सलाइवरी एमाइलेज, ठीक। ये डाइजेस्ट करता है स्टार्च को। फिर है प्रोटीन। प्रोटीन से आपका क्या है? प्रोटीन, ठीक है, फूड मटेरियल, इसका डाइजेशन कहाँ पे होता है? स्टमक में। और स्टमक में किस एंजाइम के द्वारा होता है? तो ये है आपका पेप्सिन, पेप्सिन, ठीक। फिर है फैट। फैट आपका प्लेस, फैट का डाइजेशन आपका कहाँ पे होता है? तो ये होता है स्मॉल इंटेस्टाइन में। कहाँ पे होता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में, ठीक है ना। और फैट को कौन डाइजेस्ट करता है? तो ये है आपका लाइपेज, ठीक है। तो इसका आंसर बनेगा option number A. Question number fifteen, the steps of digestive process are listed below in the random order. तो डाइजेस्टिव प्रोसेस यहाँ पे रैंडम ऑर्डर में लिख रखा है, तो कौन सा सही डाइजेस्टिव प्रोसेस यहाँ पे है वो आपको बताना है। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर डी। सबसे पहले क्या है, third number, food is moist and break down of starch begin, ठीक है। तो सबसे पहले क्या होता है, फूड मॉइस्चर कंटेन करता है हमारे मुंह में, उसके बाद स्टार्च यहाँ से क्या होता है, डाइजेस्ट होना शुरू होता है। फिर है second number, food is liquefied, food liquefied हो जाता है, प्रोटीन कहाँ पे, स्टमक में, प्रोटीन हमारा यहाँ पे पचना शुरू हो जाता है। फिर है fourth number, protein carbohydrates and fats break down, protein carbohydrate fats आपके क्या होते हैं, ब्रेक होते हैं। Nutrients are majorly absorb in the food blood stream. तो जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो एब्जॉर्ब होते हैं यहाँ पे हमारे ब्लड स्ट्रीम में जाते हैं स्मॉल इंटेस्टाइन में। और सबसे लास्ट है वाटर, सबसे लास्ट में एब्जॉर्ब होता है और अनडाइजेस्टेड फूड आपके बच जाते हैं जो हमारे बॉडी से बाहर हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, तो इसका आंसर आपको पता चल गया क्या ऑर्डर था। अब यहाँ पे हम ये देखेंगे अचीवर सेक्शन के question. Refer to the given diagram showing a part of human alimentary canal and answer the following question. तो एक्स वाई जेड यहाँ पे दे रखा है, ठीक है। Which of the labelled structure removes most water from the undigested food. तो सबसे ज़्यादा जो, अ, अनडाइजेस्टेड फूड है वो कहाँ पे, क्वेश्चन मतलब ये पूछा है कि सबसे ज़्यादा वाटर कहाँ पे रिमूव होता है, ठीक है, कहाँ पे एब्जॉर्ब होता है, तो ये होता है वाई में। वाई आपकी क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन, क्या है, लार्ज इंटेस्टाइन, ठीक है। Seventy number, which of the following statement is correct. इसमें से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है। Absorption of nutrients from the digested food takes place in Z. तो देखिए जेड आपका स्मॉल इंटेस्टाइन है, ठीक है। स्मॉल इंटेस्टाइन में सबसे ज़्यादा फूड आपका क्या होता है, डाइजेस्ट होता है, बिल्कुल ठीक है। The undigested food is passed out the structure Y, तो अनडाइजेस्टेड फूड आपका कहाँ पे होता है, वाई से बाहर आ जाता है, ये हमारा लार्ज इंटेस्टाइन है, ये भी सही है। X is the opening of opening and the end of the digestive system, ठीक है। तो एक्स जो है वो ओपनिंग है जो डाइजेस्टिव सिस्टम का, ठीक है, बिल्कुल ठीक है, ठीक है ना। चलिए, तो इसका आंसर जो हो जाएगा, इसमें सभी सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो एंड होता है, ठीक है ना, डाइजेस्टिव सिस्टम जहां हमारा एंड होता है वो इसका ओपनिंग होता है एक्स, ठीक है। चलिए question number eighteen, question number eighteen क्या करना है, which graph shows the effect of temperature on the rate of photosynthesis aquatic plant such as Elodea. तो इलोडिया क्या है, एक्वेटिक प्लांट है, और इसके जो फोटोसिंथेसिस का रेट है इसके बारे में आपको बताना है कि इसमें से कौन सा ग्राफ सही है, ठीक है। तो इसमें जो ग्राफ सही है वो है आपका ऑप्शन नंबर सी। इसमें जो ग्राफ है वो है ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी, ठीक। अब इसमें क्या बताया गया है, देखिए टेम्परेचर अगर क्या होता है धीरे धीरे बढ़ता है तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या होगा, ऑक्सीजन जो रिलीज है वो ज़्यादा होगा, लेकिन फिर टेम्परेचर बढ़ने के साथ साथ फिर ये क्या होता है, डिक्रीज होने लगता है, ठीक है। तो इलोडिया प्लांट का इसी तरीके से यहाँ पे है, ठीक है, किस तरीके से वो ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है टेम्परेचर के उससे। अब देखिए सेवन नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि this is the given diagram show a discharge variegated leaf partly coloured by black paper, the plant is placed in bright light of the several hour, ठीक है। तो ब्राइट लाइट में इसको रख दिया गया है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे क्या है, इसको ब्लैक पेपर से ढक दिया गया है इतने पार्ट को, ठीक। पहले पार्ट में आपका वाइट है तो यहाँ पे आपका क्लोरोफिल है ही नहीं, ठीक। थ्री फोर में हम चेक ही नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे ब्लैक है, तो हम चेक कहाँ पे कर सकते हैं। क्वेश्चन ये कह रहा है कि फोर डिस्क है यहाँ पे, चार नंबरिंग की गई है। अब यहाँ पे ये पूछा गया है कि स्टार्च को टेस्ट करना है, ठीक है। तो which disc do not contain starch, तो कौन सा यहाँ पे स्टार्च कंटेन नहीं कर रहा है, तो देखिए पहला, तीसरा और चौथा, ठीक, क्योंकि यहाँ पे फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होगा नहीं, और फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस होगा नहीं तो यहाँ पे स्टार्च कंटेन होगा ही नहीं। Question number twenty, refer to the given graph which shows the effect of pH on the activity of three enzyme X and Y. तो पीएच बताना है, ठीक है, और रेट ऑफ रिएक्शन बताना है किस तरीके से ये हो रहा है। तो यहाँ पे देखिए जो एक्स है, एक्स किसका पीएच होता है, स्टमक का। क्यों? क्योंकि यहाँ पे देखिए पीएच बहुत कम है, टू पॉइंट समथिंग है, तो यहाँ पे पीएच कम है यानी कि बहुत ज़्यादा स्टमक में आपका होता है, एचसीएल होता है। फिर यहाँ पे वाई पे आएंगे, वाई पे देखिए पीएच आपका क्या है यहाँ पे लगभग सिक्स पॉइंट समथिंग या सेवन है, तो ये माउथ का पीएच हमारे होता है, ठीक। और उसके बाद जब यहाँ पे पीएच आप देख रहे हैं, ठीक है, जेड का, तो जेड का पीएच यहाँ पे लगभग कितना है, एट है, ठीक है ना, बेसिक नेचर का है। तो स्मॉल इंटेस्टाइन में हमारा जो पीएच होता है बेसिक नेचर का होता है, तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक। तो दोस्त यहाँ पे वीडियो खत्म होता है और साथ ही साथ अगर आप कुछ पे करना चाहते हैं तो आप मुझे पे कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ मेरा क्यू आर कोड क्या है, आप उसे स्कैन करके पे कर सकते हैं अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो। तो ये है दोस्तों मेरा क्यू आर कोड और इसे आप स्कैन करके जो भी पैसे सेंड करना चाहते हैं, मेरी हेल्प करना चाहते हैं, आप यहाँ पे कर सकते हैं। फाइनली यहाँ पे वीडियो खत्म होता है, मिलते हैं अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।